अगर आप अपनी हड़ीوں को मजबूत करना चाते हैं, अपने जोडों को मजबूत करना चाते हैं या बुरे कॉलेस्टरॉल को अपनी बोडी से दूर करना चाते हैं, क्या आप जानते हैं इन सभी तकलीफों के लिए क्या किया जाएं? तो आपको बतादों कि इन सभी तकलीफों के लिए सिर्फ ये छोटे से बीज आपकी बॉडी में इतना कमाल का काम करेंगे कि आपकी दवाईयां तक छूट जाएंगी आप हरान हो जाएंगे कि बिना दवाई के आप अपने डाइबिटीस को कंट्रोल कर पा रहे हैं बिना दवाई के आपके गुटनों का दर्द ठीक हो रहा है बिना दवाई के आपका बीपी नॉर्मल रह रहा है तो चलिए जान लेते हैं ये साधारण से बीच कौन से हैं और इनका इस्तमाल कैसे करना है दोस्तो वीडियो में आगे चलने से पहले आपको एक छोटी सी जानकारी और देदू कि अगर आप बहुत मोटे हैं और अपने आईडियल वेट पर आना चाहते हैं और आपको पता ही है मोटापा बहुत सारी बिमारियों का कारण है या फिर आप बहुत पतले हैं अपने वजन को बढ़ाना चाहते हैं अपने मसल वेट को बढ़ाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर एक नमबर दिखाई दे रहा है उसके वटसेप पर आप मुझे यस लिख कर बेजिएगा मेरी कॉल आपके पास जरूर आईगी दोस्तों वो साधारन से बीच है pumpkin seeds यनि कि कद्दू के बीच कद्दू ही खाने में बहुत फाइदेमंद है आपको सच में ऐसे लगेगा कि ये हम खाते क्यों नहीं हैं दोस्तों जो pumpkin होता है जिसे कद्दू कहा जाता है ये अगर liver patient है कोई जिसको fatty liver की समस्या रहती है लिवर अच्छे से काम नहीं कर रहा लिवर सोराईसिस हो चुका है और लगातार एक महीना अगर वो पेठे का सेवन कर ले pumpkin खाना शुरू कर दे सबजी के अंदर या वैसे भी उभाल कर तो उसका fatty liver बिना दवाई के ठीक हो जाएगा अगर liver सोराईसिस हो चुका है तो वो भी बिना दवाई के ठीक हो जाएगा और जो ये पेठा है pumpkin है दोस्तों ये हमारे digest system को इतना strong कर देता है हमारी पाचिन क्रिया को इतना दरुस्त कर देता है कि हमारा खाया गया सारा खाना बहुत असानी से पच जाता है लेकिन लोग इसे सवाद के द्वारा खाना नहीं चाते क्योंकि इसका सवाद बहुत अच्छा नहीं होता लेकिन बहुत बुरा भी नहीं होता आप इसे तड़का लगा कर खा सकते हैं आप इसकी सूप बना कर पी सकते हैं लेकिन आज मैं आपको इसके बताने वाली हूँ कि इनके अगर आप बीज रोजाना खाते हैं तो आपको क्या फाइदे होते हैं दोस्तो इसके अंदर भरपूर मात्रा में पोशक तत्व पाई जाते हैं इसके रोजाना सेवन से बहुत सारी तकलीफें, बहुत सारी बिमारिया दूर हो जाती है अगर आपका इम्यून सिस्टम बहुत कमजोर हो चुका है, आपको सर्दी खांसी बहुत जल्दी हो जाती है तो इस pumpkin seed के अंदर jink पाए जाता है और jink क्या काम करता है, क्या आप जानते हैं, दोस्तों ये हमारे इम्यून सिस्टम को, हमारी जो इम्यून सिस्टम यानि की हमारी रोग प्रतिरोदक शमता को बहुत स्ट्रॉंग कर देता है और आपको होने वाली ये viral fever से और viral infection से बचा कर रखता है इसकी इलावा बात करते हैं दिल के उस्वस्त रखने की तो कद्दू के बीज बहुत ही दिल को स्वस्त रखने के लिए important है इसके अंदर पाये जाने वाला potassium हमारे heart को healthy रखता है BP को normal करने का काम करता है खाने का तरीका कौन सा है बहुत सधारन है अगर आपको बुरा cholesterol body भी बढ़ता है और आप ये सोच रहे हैं कि आप कोई तेल घीर नहीं खा सकते क्योंकि आपको तो बुरा cholesterol बढ़ता है लेकिन फिर जोडों की चिकनाही और मास पिश्यों में होने वाली चिकनाही को कैसे लाया जाए तो आप इस कद्दू के बीजों का सेवन करना शुरू कर दीजिए pumpkin seed का सेवन करना शुरू कर दीजिए या आपको दिल को तंदुरूस्त रखेगा बुरे cholesterol को body से बाहर कर देगा आप्तों की चिकनाही को पैदा कर देगा जोडों में चिकनाहट को पैदा कर देगा और कभी भी grease की कमी नहीं आने देगा बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे जिनकी जोडों में गुटनों में लगातार दर्द रहता है या फिर उनके जोड आपस में टकराते हैं और वो ये सोचते हैं कि हमारे जोडों में और मासमेशियों में सूजन आ चुकी है स्वेलिंग आ चुकी है तो सूजन को दूर करने का और जोडों की जो दर्द है तकलीफ है या अर्थराइटिस की समस्या को दूर करने के लिए किसी उशदी को ढूंड रहे हैं तो आपको कद्दू के बीजों का regular saving करना है सिर्फ और सिर्फ एक चमच किस साधारन से तरीके से किया जाए कि आपको इसके फाइदे और ज़्यादा मिलें तो आपको इस सारी जानकारी में दे दूँगी दोस्तों इसके इलावा अगर आपका blood sugar नियंतरित नहीं रहता, control में नहीं रहता और blood sugar को control करना है तो fiber लेना जरूरी है fiber और ऐसा खाना जिसका glycemic index काफी कम हो तो आप blood sugar को बहुती असानी से control कर देते हैं तो ये दोनों की दोनों चीज़े pumpkin seed के अंदर पाई जाती है pumpkin seed हमारी body के अंदर जाकर glycemic index को कम कर देता है इसके इलावा हमारी body के अंदर blood sugar level को control में कर देता है और fiber की मातरा को body में बढ़ा देता है जिससे पेट भी अच्छे से साफ होने लगता है अगर आपको अच्छे से नीद नहीं आती आपको बहुत ज़दा stress रहता है आप बहुत ज़दा तनाव में रहते हैं और ये सोच रहे हैं कि क्या इसके लिए रोजाना कोई दवाई खाना सही है तो बिल्कुल सही नहीं है आप अगर दवाई खाते रहेंगे और ये सोच रहे हैं कि दवाई खाने से आपकी ये समस्य ठीक हो जाएंगी और नीद अच्छे से आने लगेगी तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि अगर आप अच्छे से नीद लेना चाहते हैं तो ऐसे हार्मोन से आपके बॉडी में आने चाहिए जो रिलیک्स हार्मोन हो और अगर आप रोजाना पंपकिन सीट का सेवण करते हैं तो ये आपकी बॉडी में रिलیک्स हार्मोन को बढ़ा देगा और आपके डरफ सिस्टम को स्ट्रॉंग कर देगा नसों में आने वाली जितनी भी तकलीफें हैं नसे कमजोर हो रही हैं नसे दब रही हैं या नसों में एटर नहरी हैं जिसके कारण आपको लगता है कि कभी कहीं से दर्द हो रहा है कभी कहीं से दर्द हो रहा है तो ये समस्या भी दूर हो जाएगी दोस्तों अब इस pumpkin seed का इस्तमाल कैसे कर रहा है वो बता देती हूँ लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखीगा जब भी आप pumpkin seed को खाएं हमेशा ही अच्छे से चबा कर खाना है खाने में ज़्यादा से ज़्यादा fiber का intake कीजिए salad खाईए और कम से कम अपनी body को 30 मिनट का warm up यानि 30 मिनट की exercise जरूर कीजिए चाहे आप 30 मिनट की walk कर लीजिए या 30 मिनट का warm up exercise या aerobics कर लीजिए और एक चीज़ का और ध्यान रखिए कि आपने जब भी पानी पीना है और अपने वजन के according पीना है यानि कि अगर आपका वजन 7 kg है तो आपके लिए 3 लीटर पानी पीना जरूरी है अगर आपका 80 kg वजन है तो आपके लिए 4 लीटर पानी पीना जरूरी है pumpkin seed का इस्ते झाल कैसे किया जाए कि इसके फाइदे जाता मिले तो आपने एक चमपच पंपकिन सीड रात को भीगो देने हैं इसके अंदर आपने एक अकरोट दाल देना है भीगोते टाइम और सुबह उठकर ये पंपकिन सीड जो भीगे हुए है वो और अकरोट इन दोनों ही दोनों चीजों को अच्छे से चबा कर खा लेना है और उपर से अलग से गुनगुना पानी करना है और उसे पी लेना है इस तरीके से अगर आपने रोजाना किया तो जो ये आपको मैंने तकलीफे बताई हैं चूडों में हुने वाला दर्द या हार्ट प्रॉब्लम या बुरा कॉलेस्टोल या बैड या फिर ब्लड शुगर की समस्या या नीद ना आने की समस्या ये सबी दूर हो जाएंगी यकीन मानिए मेरे का ही तरीके से अगर आपने 20 से 25 दिन सेवन कर लिया तो आपकी बहुत सारी तकलीफे दूर हो जाएंगी दोस्तों ये जानकरी इन्फोर्मेशन यही तक थी मैं उमीद करती हूँ कि आशाकर्दियो की जानकरी आपके लिए फायदे मन्द होगी अगर आपको ये जानकरी अच्छी लगी आपकी काम की है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आपको इस वीडियो से संबंदित कोई भी सवाल है तो आप जरूर पूछे आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा तक यू वाचिक वाचिक मैं वीडियो के बाई